हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। गो दिखाया जाता है जो स्टीवन को कॉल करने का सोच रहा होता है बट उसे कॉल नहीं करता। इतने में जून आ जाता है जो उससे बात करने के लिए आया था कि वाल्टर के लोग आए हुए हैं, पर गो उसकी बात नहीं सुनता बल्कि कहता है कि मुझे एक काम से जाना है, ये कहकर वहाँ से चला जाता है। और यहाँ पर हमें जैंग दिखाया जाता है जो डिपार्टमेंट वन का था, उसे भी इस बात का पता लग चुका था कि वाल्टर के लोग शेयर होल्डर से शेयर परचेज करने के लिए आए थे, तो हमें उनका अच्छे से वेलकम करना चाहिए। ये सब बातें जैंग से मैं भी कह रहा होता है, पर जैंग उसकी बातों पर कुछ भी नहीं बोल रहा होता और सोचने लग जाता है कि उसे क्या करना चाहिए और ये सब क्या हो रहा है। और इधर हमें गो दिखाया जाता है जो स्टीवन से बात करने के लिए पहुंच गया था। स्टीवन भी आज काफी अच्छे से उसका वेलकम करता कहता है कि अपना घर ही समझो इसे, ये कहकर उसे बिठा लेता। और गो कहने लगता है कि मुझे एक बात समझ नहीं आ रही कि तुम्हारी कंपनी एच सी के शेयर्स क्यों लेना चाहती। तो वह कहता है कि एक ही मतलब है, हमें तुम चाहिए और तुम्हारी गेम चाहिए, पर जितनी बार भी हमने तुम्हें यहाँ पर काम करने के लिए ऑफर किया है उतनी बार ही तुमने हमारी ऑफर को रिजेक्ट किया है, तो इसलिए मेरा बॉस तुम्हारी एसी को बाय करने के लिए भी तैयार हो गया ताकि इससे तुम हमें मिल जाओ। तो वह कहता है कि अच्छा मैं ही चाहिए ना, तो मैं वैसे भी तुम लोगों के पास आ सकता हूँ। ये सुनकर वह कहता है कि क्या मतलब? तो वो कहता है कि तुम लोगों के पे करने पर डिपेंड करता है कि तुम लोग कितना मुझे दोगे, उसी हिसाब से मैं यहाँ पर आ सकता हूँ और तुम लोगों को इतना नुकसान भी नहीं होगा जो एसी के शेयर्स लेकर तुम लोगों को होगा। ये सुनकर वह कहता है कि तुमने इतनी जल्दी अपने माइंड को कैसे चेंज कर लिया? वो कहता है कि मेरा एक ही मकसद है अपनी गेम का बनाना, अगर वहाँ पर नहीं तो यहाँ पर बना लूंगा, गेम ही तो बनानी है, पीछे वाले इन्वेस्टर से जरा मतलब नहीं है। ये बात सुनकर तो वो खुश हो जाता है। तो वो कहता है कि पर मेरे यहाँ पर आने के लिए एक रिक्वेस्ट होगी। ये सुनकर वो कहता है कि हाँ हाँ बोलो क्या रिक्वेस्ट है। तो वह कहता है कि जब मैं एचसी में आया था तब मुझे एक एग्रीमेंट पेपर पर साइन करवाया था कि मैं काम खत्म होने से पहले उस काम को नहीं छोड़ सकता, अगर मुझे छोड़ना हुआ तो उनको पैसे देने होंगे, क्या तुम मेरी जगह पर पैसे दोगे? तो वह कहता है कि तुम्हारे लिए सारे पैसे देने के लिए तैयार हैं। अब कोई ये बात सुनकर कहता है कि एक और रिक्वेस्ट है, तो वो उससे प्रॉफिट की भी बात कर लेता, कहता है कि तुम्हें ये बात मेरी माननी होगी क्योंकि अब तुम इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो और ना ही शेयर्स को बाय कर रहे हो, तो टेन परसेंट ही तो मुझ पर लगेगा मुझे लेने में, तो ये प्रॉफिट वाली बात इतनी बुरी नहीं लगनी चाहिए। अब काफी टाइम सोचने के बाद स्टीवन कहता है कि हाँ तुम्हारी ये वाली बात भी मुझे मंजूर है। अब इन दोनों में ये बात पक्की हो चुकी थी और जैसे ये बात स्टीला को पता लगती है तो वो गो पर चिल्लाने लग जाती है कि तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं हमेशा से तुम्हें सपोर्ट करती आई हूँ और यहीं पर तुम सेल्फिश बनकर उन लोगों के पास जा रहे हो। मैं सब लोगों के आगे खड़ी होती रही कि गो को सपोर्ट करना है, उसकी गेम बनानी है। तो गो कहता है कि मेरा मकसद तो सिर्फ गेम बनाना है ना, मुझे फर्क नहीं पड़ता, और वहाँ पर मुझे ज्यादा फायदा हो रहा है तो मैं वहाँ पर जाकर गेम क्यों नहीं बनाऊंगा। स्टीला जो गो पर चिल्ला रही होते तो सभी लोग बाहर से इनकी बातें सुन रहे होते हैं और परेशान खड़े होते हैं कि गो हमारे साथ ऐसा कैसे कर सकता है, वो वाल्टर वालों के साथ गेम क्यों बनाना चाहता है एसी गेम्स को छोड़कर। तो उनमें से एक कहने लगता है कि तुम लोगों को इतनी जल्दी कुछ भी नहीं बोलना चाहिए, पहले ठीक से पता तो लग जाए कि मिस्टर गो क्या चाहते हैं। अब चियान भी काफी परेशान होती है और स्टीला भी गो पर चिल्लाने के बाद जब बाहर निकलती है तो इन लोगों को भी नहीं बुलाती और वहाँ से गुस्से से चली जाती है। उसके जाने के बाद गो जब बाहर आता है तो सब लोगों में अनाउंस कर देता है कि मैं ये यूनिट नाइन और गेम वाल्टर गेम्स को दे रहा हूँ। ये सुनकर ही फैन कह देती है कि मैं इस तरह काम नहीं करने वाली, उसे तो साफ मना कर दिया था। और बाकी लोग भी कह रहे होते हैं कि ये क्या बात हुई। और चियान भी गो से बात करने लगती है तो गु उसकी बातों पर भी यही कह रहा होता है कि मैंने जो सोच लिया वही होगा। ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब चैन को भी गुस्सा आया होता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, क्या उसको किसी की भी परवाह नहीं है। अब कुछ टाइम चुप रहने के बाद वे भी कह देता है कि जैसा तुम लोगों को गो करने को बोल रहा है वैसे तुम लोगों को करना होगा। तो फैन कहती है कि बॉस आप कैसे ऐसा कर सकते हैं? तो वह कहता है कि मैं ट्रिपल ए गेम का बनाना चाहता हूँ, उसके लिए जो भी करना होगा मैं करूंगा और यही एक लास्ट चांस है। मुझे लगता है कि हमें गो का साथ देना चाहिए, तुम लोगों को भी उसे समझना चाहिए। पर कोई भी गो को समझने के लिए तैयार नहीं हो रहा होता और ना ही वे का साथ देना चाहते थे। और यहाँ शिनी दिखाई जाती जो जुन से बात करने के लिए आती है और कहती है कि क्या अभी भी कोई ऐसा रास्ता है जिससे हम गो के माइंड को चेंज कर पाए? तो जुन आगे से उसे कहता है कि ऐसा कोई भी अब रास्ता नहीं है और मैं भी गो का ही साथ देना चाहता हूँ। ये सुनते साथ ही शिनी तो चुप हो जाती है पर कहती है कि आप भी ऐसा क्यों कर रहे हो, आप भी गो का साथ क्यों दे रहे हो उसे चेंज करने की बजाय कोलीग्स का भी तो सोचो जिन्होंने इतनी मेहनत की। अब वो वाल्टर गेम्स के लिए इस गेम को ईस्टर्न डिजाइन से वेस्टर्न डिजाइन में चेंज करेंगे। ये तो कितनी गलत बात है ना, उनकी सारी मेहनत तो जाया हो गई। उसकी सारी बातों को जुन सुन रहा होता फिर कहता है कि मैं तुमसे एक ही बात कहूंगा, बचपन में मुझे नहीं पता था कि लाइफ में क्या करना होता है क्या नहीं करना होता, जब तक मेरी लाइफ में गो नहीं आया था। और गो के आने के बाद मुझे पता लगा कि ड्रीम्स को भी पूरा किया जा सकता है और मैंने तभी सोच लिया था कि गो को जब भी मेरी हेल्प की जरूरत होगी मैं उसकी हेल्प करूंगा, चाहे जो भी करना पड़े। तो अब इस तरह मैं उसका साथ नहीं छोड़ सकता हूँ, तो तुम्हें भी इस बात को समझना होगा। तो शिनी कहती है कि तुम्हें बस अपने करियर और पैसे की है और इस गेम की है ना, बाकी तुम लोग किसी के बारे में नहीं सोचते। तो वह कहता है कि हाँ। और वैसे पीछे से गो आ जाता है गो को देखकर शिनी कहती है कि अब मुझे मिस्टर गो और मिस्टर जुन जाना होगा। ये कहकर वो वहाँ से चली गई थी। उसके जाने के बाद गो भी डोर क्लोज कर देता और कहता है कि हम दोनों ही इस रास्ते में जा रहे हैं। और इधर हमें चैन दिखाई जाती है जो काम के लिए जाने लगते हैं, वैसे ही गो भी सामने से निकल आया था। दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं पर फिर भी चैन लिफ्ट के लिए आ गई थी और वहाँ पर गो भी आके खड़ा हो जाता तो चैन उसे कहती है कि तुमने अपना माइंड तो बना लिया पर फिर भी मैं तुमसे एक ही बात पूछना चाहती हूँ कि क्या तुम यही चाहते थे कि तुम्हारी गेम बने, चाहे तुम्हारी गेम का थीम भी चेंज हो जाए? मुझे नहीं लगता तुम ऐसा कुछ चाहते थे। तुम इस गेम के लिए बहुत ही लगन से काम कर रहे थे, अपने डैड के बारे में भी तो सोचो, तुम तो उनके भी माइंड को चेंज कर रहे हो। गो बस चुप करके उसकी बातों को सुन रहा होता है और लिफ्ट ओपन होने पर चैन से बस यही कहता है कि क्या मैं तुम्हें काम पर छोड़ दूं। ये सुनते ही चैन तो गुस्सा हो जाती और वैसे ही वहाँ से सीढ़ियों से जाने लगती है कि ना तो मुझे तुम्हारे साथ जाना और ना ही तुम्हें बुलाना है। तो वो काम के लिए पहुंच गई थी जहाँ पर वो आकर देखती है कि उसके टेबल पर पहले से उसके लिए ब्रेकफास्ट रखा हुआ था और उसके ऊपर एक नोट भी छोड़ा हुआ था कि तुम्हें ब्रेकफास्ट कर लेना चाहिए। बट ये देखने के बाद ये उसको वैसे उठाकर गो के ऑफिस में ले जाते हैं। वहाँ पर जाकर जब रखती है तो इसको वो वाला एग्रीमेंट पेपर भी नजर आ जाता है जो वाल्टर्स का होता है। ये देखकर तो उसे और भी गुस्सा आ गया था और शिन्नी के साथ ड्रिंक करने के लिए आ जाती है। शिन्नी ड्रिंक पर ही सारा गुस्सा निकाल रही होती है और कह रही होती है कि जुन कितना बुरा है, वो हर बार मुझे बुली करता और साथ में बस अपने करियर और पैसे के बारे में ही सोचता है। मैं ही स्टूपिड हूँ जो उसके पीछे थी, मुझे इतना स्टूपिड पन नहीं करना चाहिए था। चैन उसकी बातों को सुन रही होती है, फिर उसे कहती है कि तुम ड्रिंक क्यों कर रही हो, तुमने एक बार कसम खाई थी कि तुम ड्रिंक नहीं करोगी। तो वह कहती है कि सारी कस्में टूट चुकी हैं, जब कोई यूनिट नाइन में नहीं रहेगा तो कैसी कस्में। इस तरह की बात करके चैन के साथ ड्रिंक कर रही होती तो चैन कहती है कि तुम तो फिर भी अभी ठीक हो, अभी तुम दोनों साथ में नहीं हुए हो, मैं जो गो के साथ हूँ पर फिर भी ना तो उसे रोक सकती हूँ, ना ही उसका माइंड चेंज कर सकती हूँ और ना ही उससे ब्रेकअप कर सकती हूँ, क्योंकि ये करने की मेरी हिम्मत नहीं होगी। बट फिर भी देखो मैं उसके साथ हूँ और खुद पर अफसोस भी होता है। और शिनी के साथ ड्रिंक करते हुए कह रही होती है कि गु वो नहीं रहा जिसे मैं प्यार करती थी, गु बदल चुका है, वो वो वाला परफेक्ट गु नहीं है। अब इतनी ज्यादा ड्रिंक करने के बाद चैन घर पर वापस आती है तो घर का पासवर्ड उसे नहीं लग रहा होता, बार बार गलत पासवर्ड लगा रही होती है। तो डोर को मारते हुए कहने लगती है कि तुम भी अब मुझे बुली कर रहे हो, आगे वो कम था जो मुझे बुली कर रहा था। और वहीं पर उसको बातें सुनाने लग जाती है। उसकी आवाजों को सुनकर गो भी बाहर आ गया था और चैन से कहने लगता है कि तुमने इतनी ज्यादा ड्रिंक क्यों की, और उसको रोक रहा होता है, कहता है कि मैं तुम्हारे लिए डोर ओपन कर देता हूँ। तो वो इसे कह रही होती है कि तुम इस चीज से मतलब नहीं होना चाहिए, उसको अपने से दूर कर रही होती है। और फिर गो को पहचानने के बाद कहती है कि तुम बहुत बुरे हो, उसे मार भी रही होती है पर फिर भी गो उसे कंट्रोल में लाकर उसके लिए डोर ओपन कर रहा होता है। इतने में ही चैन को इतनी ड्रिंक करने की वजह से वॉमिट होने लगती है, तो वो नहीं चाहता था कि कहीं पर भी वो वॉमिट कर दे, इसलिए वो उसे जल्दी से अपने घर पर ले जाता, वहाँ पर जाकर उसे वॉमिट करवाता है। और वॉमिट करवाने के बाद टिश्यू से जब उसका फेस साफ कर रहा होता है तो वो खुद ही पकड़ के साफ करने लगती है कि तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो ये भी उसके लिए पानी लेने के लिए जाते तो ये अपने शूज वगैरह उतारी होती है कि अब मुझे सोना है। तो कुछ जब इसके लिए पानी लेकर आते तो ये पानी पीती है, पर समझ कर पीती है कि ये ड्रिंक होगी, अल्कोहल नहीं होती, तो वो लड़ने लग जाती है कि ये मैं नहीं पीऊंगी और मुंह से भी निकाल देती है। अब जब वो सोने सोने की बातें कर रही होती तो गु भी उसे लेकर जा रहा होता है कि जाकर मेरे रूम में सो जाओ, पर चियान इसकी स्मेल से कहने लगती है कि तुम्हारी स्मेल तो गु की स्मेल जैसी है, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, और रोना स्टार्ट हो जाती है ये देखकर। अब गु भी अपने आप को स्मेल करने लगता है, फिर सोचने लगता है कि मैं गुशन हूँ तो मेरे पास गुशन की तो स्मेल आएगी ना, पर फिर भी क्या ही कर सकता था, इसलिए चेंज वगैरह करने के लिए चला जाता और चैन वहीं पर बैठ कर सो गई थी। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।